This is the third chapter and metals and Non-metals. Iron हो गया मेटल के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। आयरन क्या करता है, अगर एसिड के साथ मिलता है, या मेटल है एसिड के साथ मिलता है, किसी भी एसिड के साथ मिलता है अगर मेटल, तो क्या बनता है, हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन गैस बनता है। दो तरीके के बच्चे हैं, एक है बदमाशी करने वाला जो आता है सिर्फ उसका काम ही यही रहता है कि बच्चों को परेशान करना, रिएक्ट करना, दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा करना, तो उसका काम ही यही है लड़ाई झगड़ा करने का, है ना। और दूसरा है जो जिसका काम है कि भाई पढ़ाई करना, अपना किसी से रिएक्ट नहीं करना, मतलब किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना, किसी से घुलना मिलना नहीं, सिर्फ आना, अपना काम करना, फिर जाना। ओके, एक बच्चा अच्छा बच्चा, मतलब वो, वो एक अच्छा बच्चा है और क्लास में उसकी तारीफ़ भी होती है और उससे कोई जलते भी हर कोई उससे, क्योंकि वो बातें भी नहीं करता वो किसी से भी, और वो क्लास में अलग रहता है और क्लास में उसकी शाबाशी होती है, वाहवाही होती है, पढ़ने वाले बच्चे सब उसके, उसके आगे पीछे रहते हैं, ज़्यादातर बच्चे उसके आगे पीछे होते हैं। क्यों? क्योंकि वो पढ़ता पर फिर भी वो किसी से रिएक्ट नहीं करता, मतलब फिर भी किसी से वो बात नहीं करता। ज़्यादातर बच्चे चाहते हैं उस पढ़ने वाले बच्चे से बात करना चाहते हैं, बट वो पढ़ने वाला बच्चा किसी से बात करना नहीं चाहता। उसी दूसरी तरफ है एक लड़ाई झगड़ा करने वाला, उसके साथ कोई चाहता तो नहीं है रिएक्ट करना, बट वो क-, रिएक्ट कर लेता है। क्यों? क्योंकि वो मोस्ट रिएक्टिव होता है, वो जल्दी किसी से भी अनस्टेबल होता है, वो उसको निचलाया नहीं बैठता, वो मतलब वो एक जगह नहीं बैठता है। वो क्या करता है, कभी इससे लड़ाई कर रहा है, कभी उससे लड़ाई कर रहा है, कभी उससे कर रहा है, तो क्या है वो मोस्ट रिएक्टिव है। पहले आता है जिंक, जिंक सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन होता है, जिंक होता है। उसके बाद कौन होता है, आयरन होता है, फिर कॉपर है, कॉपर सी यू पहले नंबर पर सबसे ज़्यादा रिएक्टिव करने वाला, मतलब सबसे बदमाश जो बच्चा है वो है जिंक। जिंक भाई बहुत ज़्यादा बदमाश है, किसी से भी रिएक्ट करता है, मतलब सबसे ज़्यादा रिएक्ट करने वाला इंसान कौन है, जिंक। इसको कोई नीचे, ये एक जगह बैठता ही नहीं है, ये सबके पीछे पड़ता है, सब इससे परेशान है एक तरह से, आयरन भी परेशान है, सब इसको परेशान करके रखता है ये। अच्छा, और जो सिल्वर होता है ना, सिल्वर ए जी होता है, जो सिल्वर होता है वो होता है, ये होता है पढ़ने वाला बच्चा। जो सिल्वर होता है ये होता है पढ़ने वाला बच्चा, ये किसी, सब इसके पीछे भागते हैं, सब सिल्वर के पीछे आगे पीछे दाएँ बाएँ घूमते फिरते हैं, ये किसी से रिएक्ट नहीं करता फिर भी। ओके, ये लीस्ट रिएक्टिव होता है, ये किसी से रिएक्ट ही नहीं करता, इसको कोई मतलब ही नहीं है भाई तुम कुछ ही करो, इसको कोई मतलब ही नहीं है, इसको कोई परेशान करना ही नहीं आता, कर ही नहीं पाता कोई इसे। क्यों? क्योंकि ये किसी से खुद नहीं करता ना। कहते हैं ना कि एक, अ, दोनों ताली हमेशा दोनों हाथों से बजती है, सेम चीज़। तो सिल्वर जो होता है वो रिएक्ट नहीं करता, ओके, और जो जिंक होता है वो सबसे करता है क्योंकि ये मोस्ट रिएक्टिव होता है। और लीस्ट रिएक्ट क्या होता है, सिल्वर। Non-metals क्या होते हैं, गैसेज हो गई, गैसेज हो गई Non-metals के अंदर होते हैं, लिक्विड्स होती है Non-metals, लिक्विड्स आती हैं, सॉलिड्स आते हैं, ये हमने पढ़ा था नाइन्थ क्लास में। ओके, ये होते हैं सब Non-metals को कहते हैं हम इसे। इन दोनों की जो बीच की प्रॉपर्टी होती है उसे क्या बोलते हैं? Metalloids, M E T A double L O I D S. Oids मतलब होता है जैसा, मतलब मेटल जैसा। मेटलॉइड्स मतलब क्या होगा? मेटल जैसा, मेटल जैसा। नहीं तो मेटल है पूरी तरीके से, नहीं वो नॉन मेटल है, बट मेटल जैसा है, मतलब मेटल जैसा है, मेटल नहीं है, मेटल नहीं है, मेटल जैसा है। मतलब कुछ कुछ प्रॉपर्टी उसके अंदर मेटल की है और कुछ कुछ प्रॉपर्टी उसके अंदर नॉन मेटल की, बची हुई प्रॉपर्टी नॉन मेटल की होगी ना। तो समझना आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें, आपको समझना पड़ेगा ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से, एक एक चीज़ों को। जैसे कि यूनिक एग्जांपल पहला हो गया इसका मेटल का क्या हो गया यूनिक एग्जांपल, क्या क्या यूनिक खासियत, ये सारे क्वेश्चंस के अंदर दे रखी है कि क्या क्या यूनिक है प्रॉपर्टीज़ मेटल्स के अंदर। अब इसमें क्वेश्चन कर रहा है कि कौन सा मेटल है जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड रहता है, कौन सा ऐसा मेटल। मेटल तो सारे कैसे होते हैं, मजबूत होते हैं, ठोस होते हैं, है ना, सिर पे मारो तो सिर फट जाता है, ऐसा होता है मेटल। और पर यहाँ तो बोल रहा है लिक्विड है, पानी जैसा होगा। तो कौन सा मेटल होता है? वो होता है mercury. Room temperature, room temperature मतलब होता है कि आपके कमरे का टेम्परेचर जो होता है ना उस पर, मतलब कमरे का तापमान होता है थर्टी फोर डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ये कमरे का तापमान होता है और यही तापमान हमारे शरीर की बॉडी का होता है। तो जो हमारे बॉडी का तापमान है वही कमरे का तापमान होता है, तो उसे बोलते हैं हम रूम टेम्परेचर। मरकरी है, ठीक है, मरकरी मतलब एच जी। नेक्स्ट समझते हैं, can be easily cut with a knife, कि कौन सा मेटल है जिसको हम नाइफ से, चाकू से काट सकते हैं, वो होता है sodium. Third one is, question क्या रहा है, कौन सा मेटल जल्दी गर्म हो जाता है, जल्दी गर्म हो जाता है, कौन सा मेटल होता है, वो होता है सिल्वर, ए जी होता है। ओके, कौन सा पुअर कंडक्टर होता है हीट का, मतलब जल्दी गर्म नहीं हो पाता, तो second first one is mercury H G, जल्दी गर्म नहीं होता। Second one is lead P B, ठीक है, पी कैपिटल होगा और बी होगा स्मॉल में, पी बी, और ऐसे ही एच जी होगा, एच कैपिटल में होगा और जी होगा स्मॉल में, तो सिल्वर और दूसरा पी बी लेड, लेड मतलब सीसा। ये हमने क्वेश्चन कर लिए हैं, समझ लिया, पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, मतलब जो इंटरनल क्वेश्चन है आपके वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब देखोगे स्क्रीन पर देख पा रहे हो आप कि इसमें आपको पूरा चैप्टर पेज दे रखा है, इसके अंदर एक इंटरनल क्वेश्चंस भी दे रखे हैं ना, वो मैं करवा रहा हूँ इसमें आपको। ये सारे चैप्टर्स हैं, ये सब इनमें सारे चैप्टरों के अंदर आपको इंटरनल क्वेश्चंस करवाए जा रहा हूँ, मैं आपको करवाते जा रहा हूँ। क्यों ज़रूरी है क्वेश्चंस? ताकि आपको इन फ्यूचर आपको चैप्टर पढ़ते वक्त ये दिक्कत ना हो कि आपको क्वेश्चन आंसर नहीं आते हैं। क्वेश्चन आंसर याद करवाऊंगा मैं आपको, और याद करेंगे और बढ़िया तरीके से इसको प्रैक्टिस भी करेंगे। ओके, ये हमारा हो चुका है, आप इसको पढ़ लो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो इसको, आंसर्स को। अब आता है नेक्स्ट, सेकंड क्वेश्चन आगे एग्जाम्पल्स बोलता है मीनिंग ऑफ बोल रहा है एक्सप्लेन मीनिंग मेलेबल क्या होता है, मेलेबिलिटी मतलब या मेलेबल क्या होता है, जब हम किसी भी सब्सटेंस को होता है, कोई भी सब्सटेंस है, जैसे ईंट है, पत्थर है या कोई भी मेटल है, मेटल भी एक सब्सटेंस में आता है, तो सब्सटेंस है कोई भी, उसको यदि हम सीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, पतली सीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं मेलेबल। और ज़्यादातर एग्जांपल क्या होता है इसके अंदर, मेटल होते हैं। मेलेबल ज़्यादातर क्या से होते हैं, Metals. ऐसा नहीं होता ईंट नहीं होती है, ईंट को का मेलेबल मेलेबिलिटी निकालोगे या मेलेबल बनाओगे उसको तो वो टूट जाएगा। तो क्या होता है मेलेबल, मेलेबल क्या होता है, Metals होते हैं। Metals मतलब आयरन, सिल्वर, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, तो ये सब क्या है, Metals है। है भाई डक्टाइल, डक्टाइल क्या होता है, वायर में कन्वर्ट करना। कोई भी सब्सटेंस है, अगर हम उसको, यदि हम उसको हम क्या वायर में कन्वर्ट कर सकें किसी भी सब्सटेंस को, तो वो क्या कहलाएगा, डक्टाइल कहलाएगा। क्यों मेटल कैसा है, डक्टाइल है हाँ, वायर में। और मेलेबल मतलब होता है सीट्स में कन्वर्ट करना, पतली सीट्स में, थिन सीट्स में। कौन सा सबसे बेस्ट मेलेबल है और सबसे बेस्ट है, जो सबसे बेस्ट डक्टाइल में कन्वर्ट हो सकता है, वो होता है गोल्ड, सोना। डिफाइन द फॉलोइंग टर्म्स. अब ये तीन वर्ड्स हैं, इन तीन वर्ड को मैं आपको अच्छे तरीके से समझाता हूँ। स्क्रीन पे आपको दिख रहे होंगे बड़े बड़े, ये तीन मिनरल और गैंग, ये गैंग पढ़ेंगे इसको हम, ठीक है। तभी मैंने इसको जूम किया था कि आपको ये वर्ड है ना सही से क्लियर दिखाई दे अच्छी तरीके से। पहला जो शब्द है मिनरल, मिनरल मतलब होता है जब भी हम कोई भी सामान, कोई भी चीज़ है, कोई भी एलिमेंट है, हम निकालते हैं पृथ्वी से, धरती में से निकालते हैं, पृथ्वी के धरती में से जब हम निकालते हैं उसको, तो हम उसको निकालते हैं मिनरल्स रूप में। मिनरल्स मतलब कि एलिमेंट के बेस पे, याद रखना क्या निकालते हैं हम, एलिमेंट्स। अब वो एलिमेंट्स कैसे होते हैं, केमिकल कंपोजिशन के साथ होते हैं वो। वो एलिमेंट्स, एलिमेंट्स कैसे होते हैं, जैसे हम निकाल रहे हैं हाइड्रोजन और साथ में निकाला हमने ऑक्सीजन। अब ये हाइड्रोजन निकाला और ऑक्सीजन, तो ये क्या है, मिनरल्स के रूप में है, केमिकल कंपोजिशन, केमिकल कंपोजिशन के रूप में बोलेंगे इसे हम, बोल क्या बोलेंगे इसे, केमिकल कंपोजिशन के बेस पे। H two O fix chemical composition है ना इनका, मतलब एच टू हाइड्रोजन दो है। केमिकल कंपोजिशन क्या होता है, केमिकल कंपोजिशन किसे बोलते हैं, जिसमें हाइड्रोजन दो है और एक ऑक्सीजन है, तो इसे बोलते हैं केमिकल कंपोजिशन। कंपोजिशन मतलब मिलना, कंपोज होना। मिनरल होता है वो चीज़, समझ में आया आपको। एलिमेंट निकाल रहे हैं हम, एलिमेंट निकाल रहे हैं हम किसी भी केमिकल कंपोजिशन में से, या कोई भी हमने एलिमेंट निकाला है, समझ में आया? खनिज पदार्थ बोलते हैं वैसे इसको हम, ठीक है। इसमें कार्बन भी होता है मिनरल के अंदर, काफ़ी सारे एलिमेंट होते हैं, कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है, मतलब सारे एलिमेंट्स आते हैं मिनरल के अंदर। है कुछ भी कोई साल्ट है, उस कोई भी चीज़ है ना, उस साल्ट की फॉर्म में है, लिक्विड गैस की फॉर्म में है, liquid gas, metal, non metal, metal और नॉन मेटल कोई भी चीज़ है आपकी गैस में, एलिमेंट्स के बेस पे एच टू ओ है, ठीक है, कोई भी एन ए सी एल है, N A C L salt का नमक का फॉर्मूला होता है। तो ये क्या है, सेम है, कहीं पे भी चले जाओगे सेम ही मिलेगा। भारत में है, इंडिया में रहोगे तब भी सेम ही रहेगा, एच टू फॉर्मूला बदलेगा थोड़ी। आप अमेरिका में चले जाओगे पानी को लेकर तो पानी का फॉर्मूला एच टू ही रहेगा, वाटर ही रहेगा। यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में कहीं चले जाओगे तब भी उसका फॉर्मूला क्या रहेगा, एच टू ही रहेगा। तो क्या है, मिनरल है। ये क्या है, मिनरल। इसको ये फिक्स है तो इसको बोलेंगे मिनरल। कंबाइंड, इसकी कंबाइंड स्टेट कैसी है, फिक्स है ना, कंबाइंड स्टेट में है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क्या है, कंबाइंड स्टेट में। तो कोई भी कंबाइंड स्टेट में है, कोई भी चीज़ है इस पृथ्वी पर, तो उसको बोलेंगे मिनरल। मिनरल्स के अंदर क्या आ गए भाई, मेटल आ गए, मेटल आ गए, नॉन मेटल आ गए, कंपाउंड्स आ गए। नॉन मेटल, इनके अंदर जो एलिमेंट होते हैं, नॉन मेटल मेटल के अंदर एलिमेंट्स होते हैं वो होते हैं मिनरल। उनके अंदर जो कंपोजिशन फिक्स कंबाइंड स्टेट है ना, फिक्स कंबाइंड स्टेट होती है, उसको हम बोलते हैं मिनरल। तो उनके अंदर पत्थरों के अंदर को तोड़ तोड़ के अगर हम मेटल निकाल रहे हैं, ज़मीन को खोद कर हम मेटल निकाल रहे हैं, तो उसको बोलते हैं और। मिनरल्स में से अगर हम मेटल निकाल रहे हैं या कोई मेटल ऑक्साइड्स है, तो मेटल ऑक्साइड्स में से क्या निकाल रहे हैं हम, मेटल तो निकाल लेंगे और ऑक्साइड्स को फेंक देंगे, निकाल देंगे, है ना। ऑक्साइड जो रस्ट होता है उसका, जो उसकी जंग होती है, जंग लग जाती है, उसको निकाल देंगे और जो मेटल बच जाएगा उसको हम रख लेंगे। तो वो क्या है, एक और है। समझ में आया? हिंदी में नोट डाउन कर लो आप, नोट नोटबुक में नोट डाउन कर लो, कॉपी पेन लेकर सीरियसली नोट डाउन करोगे तभी याद होगा आपको, याद नहीं होगा अदरवाइज। नोट डाउन करो इसको, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी किताब में नोट डाउन करो, कहीं पे भी नोट डाउन करो, इसे नोट डाउन करो वैसे। फिर आता है गैंग, और के साथ, और के साथ या कोई भी मिनरल है उसके साथ क्या मिली हुई है, सैंड, रेत, मिट्टी, सोइल या रॉक उसके साथ चिपकी हो, एडहरिंग रॉक हो, मतलब चिपकी हुई हो, ओके, एडहर्ड हो, एडहरिंग रॉक हो, मतलब उस पर चिप, कोई चट्टान चिपकी हुई, कोई पत्थर चिपका हुआ है उस मिनरल से या वो मेटल से, तो उसको बोलते हैं गैंग। उसको उस पूरे कंप्लीट को बोलते हैं हम गैंग। अब इसको नोट डाउन कर लो, स्क्रीनशॉट कर सकते हो इसको, मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ स्क्रीन, इसको स्क्रीनशॉट कर सकते हो आप आंसर्स को, आंसर को स्क्रीनशॉट ताकि आप लिख सको कॉपी में। Question number second, write equations for the reactions of, जैसे कि आपके पास दे रखा है आयरन विद स्टीम। स्टीम क्या होता है, वाटर होता है। एच टू ओ को यदि हम आयरन के साथ रिएक्ट करते हैं, तो यदि आयरन को स्टीम के साथ, दैट मीन्स पानी के साथ रिएक्ट करवाया जाता है, जब ये दोनों को मिलाया जाता है तो हाइड्रोजन तो निकलता है बाहर, हाइड्रोजन बाहर निकलता है और क्या बनता है यहाँ पर, F E three O four, iron oxide बनती है। आयरन ऑक्साइड के दो पार्ट है ये, सेकंड और थर्ड पार्ट, ये टाइप होते हैं, फेरस फेरिक, इस तरीके से। फोर एच टू ये गैस निकलेगी। यदि कैल्शियम और पोटेशियम जब रिएक्ट करते हैं पानी के साथ तब क्या बनता है, हाइड्रोक्साइड बनते हैं, मतलब बेस बनेंगे। ये बात पता है हमें पहले से ही। साथ में अगर कैल्शियम और पोटेशियम के साथ पानी मिलेगा तो क्या होगा, हीट भी बाहर निकलेगी, तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी ये, समझते हैं। कैल्शियम और पानी ये मिला, स्क्रीनशॉट कर लो इसको, आंसर को बेटर होगा। टू के पोटेशियम है और सी ए कैल्शियम, ओके। जब ये मिलेंगे आपस में, पानी इसमें भी पानी है, इसमें ये पानी है, ये जब तुम मिलते हैं तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये हो गया और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ये बेस है, ये दोनों क्या है, बेस, और ये हाइड्रोजन निकल गया, हीट निकल गई, मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन। इसके अंदर क्या बता रखा है कि चार मेटल्स हमारे पास, उनको अलग अलग सॉल्यूशंस में मिलाया जाएगा, जिस तरीके से इसमें दे रखी है, मतलब एक टेबुलेट के रूप में, टेबुलेट मतलब एक टेबल बनाकर देखते हैं। मेटल ए है जो रिएक्ट करता है आयरन सल्फेट के साथ, ध्यान समझना। अच्छा ये जो डब्बे दे रखे हैं ये नहीं है, ये रिएक्शन नहीं करनी है, ये रिएक्शन इस क्वेश्चन में मना कर रखी है इसने कि ये रिएक्शन नहीं करना है, ये रिएक्शन नहीं है, ये रिएक्शन नहीं है, तो यहाँ पर रिएक्शन नहीं करनी है। रिएक्शन क्या है, डिस्प्लेसमेंट, ये एक तरह की रिएक्शन है, ठीक है, टाइप ऑफ रिएक्शन है ये, केमिकल रिएक्शन है, ओके। यहाँ पर नो रिएक्शन बोल रहा है, डिस्प्लेसमेंट टाइप ऑफ रिएक्शन है। अच्छा यहाँ पर बोल रहा है केमिकल रिएक्शंस की टाइप है डिस्प्लेसमेंट, केमिकल प्रोसेस अलग होती है, केमिकल प्रोसेस पढ़ेंगे आगे। मेटल होता है जो ए होता है वो रिएक्शन अगर करेगा किसके साथ, आयरन सल्फेट के साथ, आयरन सल्फेट के साथ अगर यदि ए मेटल, कोई भी मेटल है ए बोल रहा है, कोई भी मेटल है ए, वो रिएक्ट कर रहा है आयरन सल्फेट के साथ, तो क्या हो रहा है इसमें, क्या बनेगा भाई, तो क्या बन रहा है साथ में, बन क्या रहा है, मतलब नो रिएक्शन, कोई रिएक्शन ही नहीं हो रही है, रिएक्शन हो ही नहीं रही है। अभी हमने देखा था मोस्ट रिएक्टिव और लीस्ट रिएक्टिव के बारे में, तो कोई रिएक्शन ही नहीं हो रही, तब क्या होगा कि इसका मतलब क्या है कि जो मोस्ट रिएक्टिव, अब कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, मतलब क्या है कि लीस्ट रिएक्टिव है कौन, ए, मतलब जब कोई रिएक्शन ही नहीं हो रही इसका मतलब क्या है कि वो शांत लड़का है, किसी से नहीं बोलता, बोलता बोलता नहीं है तो रिएक्शन होएगी नहीं, बोलता नहीं है किसी से भी, वो अच्छा बच्चा है, वो लड़ाई नहीं करता, है ना। तो ए है, ए क्या चीज़ है, रिएक्ट नहीं करती है किसी के साथ, ए रिएक्ट नहीं करेगी तो क्या होगा, नो रिएक्शन, मतलब आयरन नहीं हटेगा इसमें से, आयरन ऐसा कैसे रहेगा, तो नो रिएक्शन। तो ये क्या है, A is less reactive than iron. अब बोल रहा है कि ए, ये मेटल जो ए मेटल है, ए मेटल है वो किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, कॉपर सल्फेट के साथ। सल्फेट एक साल्ट है, सल्फेट एक साल्ट है, साल्ट किसी के साथ रिएक्ट कर सकता है, मेटल्स जल्दी किसी के साथ रिएक्ट नहीं करता। कब करता है, रिएक्टिविटी सीरीज को ध्यान में रखकर मेटल रिएक्ट करते हैं, मतलब कौन सा मोस्ट रिएक्टिव है, कौन सा लीस्ट रिएक्टिव है, जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, है ना। इसमें सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन है, जिंक है, और सबसे कम रिएक्टिव है जो लीस्ट रिएक्टिव है, सबसे कम रिएक्टिव है वो कौन है, सिल्वर है, सबसे नीचे दे रखा है, ठीक है। बीच में भी दे रखे है, कॉपर दे रखा है इसके अंदर बीच में भी, और आयरन भी दे रखा है। तो ये क्या है, ये बीच के हैं, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको समझाई थी स्टार्टिंग में।
समझना है आपको, जब ए कॉपर सल्फेट सल्फेट के साथ ए मेटल कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट कर रहा है तो क्या हो रहा है? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रही है। ए मेटल है वो कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्ट कर रहा है तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि कॉपर तो इसके अंदर से हटेगा। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होता है कि एक चीज़ हटेगी दूसरी चीज़ जुड़ेगी, मतलब एक मेटल, ये जो कॉपर मेटल है वो हटेगा, क्या बनेगा? ए और सल्फेट जुड़ेंगे, दोनों हट जाएंगे। तो क्या होगा? कॉपर इज, अब इसका आंसर क्या होगा? कॉपर या बोलेंगे हम ए, जो metal A is more reactive than, जब देखो रिएक्ट हो गया ना ये, अब मेटल ए रिएक्ट हो गया, इसका मतलब क्या है? ये कॉपर, ये ए से भी ज़्यादा शांत बच्चा है, अच्छा बच्चा है कॉपर। तो क्या बोलेंगे हम? A is more reactive than copper, A is more reactive than copper, मतलब जल्द ज़्यादा रिएक्टिव है, इसलिए क्या हो गया, वो सल्फेट के साथ मिल गया। ए, इसे नोट डाउन कर लो आप, जो मैंने आपको बात बताई है सब नोट डाउन कर लो, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा।